Good morning students, today I teach you English grammar, lesson 4, topic, nouns. Okay students, naming words, आज हम परेंगे, naming words. Naming words are, naming words are nouns. The noun is the word that name a person, place, animals or things. Naming words, किसी बस्तु का नाम, किसी बैक्ती का नाम, किसी जानबर का नाम, यह सब मेरा क्या है? Noun है, ओके, तो हम पर्स्ट में परते हैं, Animal, क्या परते हैं? Animal, Cat, Croc, Cow, Horse, Things, Eraser, Paper, Book, Pain, People, Man, Woman, White, Girl, Father, Mother, Brother, Sister, इसने घ्राषान के रहा है। कर देक्ष को पोल का बहुत है। नहीं प्राइब सammot番 में ये फिगर कैसी क्या है, सन है, ये देखिए, ट्री है, ये क्या है, कैमेल है, ये बॉय है, ये फ्लावर है, और ये हॉस है, इस तरह से आप आगे देखिए, नेमिंग वर्ड, नेम्स ओफ एनिमल, किसी भी जानबर का नाम, ये से डॉग, होर्स, लायन, और कॉप, नेम ओफ बर्ड्स, पीको, पीजैन, मैना, एस्पेरो, नेम ओफ प्लेस, शॉपिंग मॉल, गार्डेन, ताज महल, लोटस, टेमपल, और नेम ओफ तिंग्स, बैल, प इस तरह से इतने भी इनिमल, वर्ड, प्लेस, और थिंग्स, ये सब जितने भी चीज़ पढ़ें, ये सब क्या नाउन है, उसको हम नाउन करते है, यानि नेमिंग ओफ इस कॉल नाउन, तो आप इस चेप्र को एक्सराइज वन, इसका मैं पढ़ा दी हूँ, कल के क्लास में मैं आपको स्टरसाइज तू बताऊंगे, तो आप अपने भूफ को निकालने खोलेंगे, और निसन फोर नाउन निकालेंगे, और इसका जो डिपनिशन है, नेमिंग वर्ड, और नाउन्स, इसको आप याद करेंगे, और देखेंगे कि नाउन क्या-क्या होता है, नाउन क इसको कहते हैं, ओके स्ट्रेंट, तो कल के गलास में मैं इसके आगए का सक्षर साच बताऊंगी, ओके स्ट्रेंट, आया